हेलो बच्चों, तो सुपर शॉर्टकट सीरीज के पहला topic verticle circle, motion in verticle circle. कैसा भी क्वेश्चन होगा verticle circle के, हम लोग यूँ सॉल्व कर लेंगे। अब यूँ सॉल्व कर लेंगे। आपके लिए एक स्पेशल सीरीज शुरू किया हूँ जिसमें बड़े से बड़े क्वेश्चंस बस शॉर्टकट माध्यम से हम लोग सॉल्व करेंगे। तो चलो बिना बातें किए शुरू किया जाए। आपके सामने स्क्रीन पर बच्चों एक दे रखा है क्वेश्चन कि एक बॉल को मैंने अंडर रूट में एक्सियल वेलोसिटी के साथ प्रोजेक्ट कर दिया है। तो यहाँ पर जब भी verticle circle में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे तो आपको सिर्फ चार बातें पूछे जाते हैं। मैंने पांचवा क्वेश्चन आज तक देखा ही नहीं, सिर्फ चार बात पूछेंगे बच्चों। आपसे क्या-क्या पूछेगा कि किसी पॉइंट पर वेलोसिटी क्या है। मैं पूछ सकता हूं कि बताइए इस पॉइंट पर बॉल की वेलोसिटी क्या है। बस कुछ नहीं करना है, इस एक्स का वैल्यू उठा करके इस रिजल्ट में पुट कर देना होगा। जैसे आप इस रिजल्ट में पुट करोगे आपका आंसर तैयार। ऐसे मुझसे पूछा जाएगा कि इसी जगह पे टेंशन कितना होगा जहां पर ये थीटा एंगल दिया होगा। मुझे कुछ नहीं करना है, इस एक्स का वैल्यू बच्चों, इस एक्स का वैल्यू मुझे यहां पर पुट कर देना होगा और आंसर रेडी। ऐसे बच्चों हमसे ये बात भी पूछा जाएगा कि मान लो बॉडी यहाँ पर स्लैक कर गया, ये बॉब यहाँ पर स्लैक कर गया, मतलब ये रस्सी ढीली पड़ गई, तो बताइए वो एंगल क्या था। हमें कुछ नहीं करना है, इस एक्स का वैल्यू यहाँ पर प्लेस कर देना होगा और हम बता सकते हैं कि एंगल कितना था। एक बात हमसे और पूछे जाते हैं बच्चों कि बताइए ज़मीन से कितने हाइट पर ये स्लैक करेगा, ज़मीन से कितने हाइट पर स्लैक करेगा, ये एच पूछ रहे हैं आपसे। हमें कुछ नहीं करना है बच्चों, इस रिजल्ट में एक्स का वैल्यू पुट कर देना है और आंसर रेडी। तो चलो इसको समझने के लिए दो चार पांच क्वेश्चन करने की जरूरत है और जैसे ही दो चार पांच क्वेश्चन हमने डिस्कस किया, बस कैसा भी प्रॉब्लम आएगा you solve, you solve, you solve. देखो फटाफट देखो, आपके सामने स्क्रीन पे एक छोटा सा क्वेश्चन आया। मैंने कहा एक बॉल को मैंने अंडर रूट में फोर जी एल वेलोसिटी के साथ प्रोजेक्ट कर दिया था, तो बताओ हमसे पूछा जा रहा है कि वो इस रेफरेंस से, इस ज़मीन से कितने हाइट ऊपर जाकर के स्लैक कर जाएगा। मुझे कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, ये रहा सामने रिजल्ट बच्चों, h equal to one plus x by three into L. और बस बताओ x का वैल्यू कितना है, चार। x का वैल्यू कितना है, चार। बस इस चार का वैल्यू यहाँ पर पुट कर दिया मैंने, वन प्लस चार बाई तीन इंटू एल। बस योर आंसर इज रेडी, बस हो गया, यही आंसर है बी पार्ट। सेम ऐसी मैंने फिर से पूछा कि ये देखो मैंने एक बॉल को मैंने अंडर रूट में थ्री जी एल वेलोसिटी से फेंका है, बस आप एक्स चेक कर लो कितना एक्स का वैल्यू है, थ्री। तो बताओ कितने एंगल पे ये स्लैक कर जाएगा। कुछ सोचने की जरूरत नहीं है, इसमें बस पुट कर दो। Cos theta is two minus x by three, x का वैल्यू तीन बाई तीन, और your answer is cos inverse minus one by three. Your answer is ready.
ऐसे एक और क्वेश्चन मैंने यहाँ पे उठाया, मैंने कहा एक बॉल, एक बॉल को मैंने इतनी वेलोसिटी से प्रोजेक्ट किया, बस बिना कुछ सोचे समझे, बस इस एक्स का वैल्यू देख लो, एक्स का वैल्यू कितना था बच्चों, 10। तो हमसे पूछ क्या रहा है कि बताओ उस जगह पे बॉल में, उस जगह पे रस्सी में टेंशन कितना होगा जब स्ट्रिंग हॉरिजॉन्टल होगा। अब स्ट्रिंग हॉरिजॉन्टल का क्या मतलब है बच्चों? स्ट्रिंग हॉरिजॉन्टल का ये मतलब है कि बिल्कुल ये हॉरिजॉन्टल ऐसे हो गया, मतलब एंगल 90 डिग्री हो गया। मैंने आपको क्या सिखा रखा है, कैसा भी टेंशन निकालने का एक बहुत ही बेस्ट तरीका, बस इसमें ये result T equal to three cos theta plus x minus two into M G में थीटा पुट कर दो। आप जानते हो अगर पहला केस में स्ट्रिंग हॉरिजॉन्टल हुआ तो थीटा 90 डिग्री हो जाएगा, कुछ नहीं करना है, थ्री कॉस 90 डिग्री प्लस एक्स, एक्स का वैल्यू कितना है बच्चों 10, minus two into M G, your answer is ready. The answer is eight M G because cos ninety is zero. फिर मुझसे पूछा गया the bob is at its highest point, the bob is at its highest point, मतलब बॉल यहां पहुंच गया। अब जैसे बॉब यहां पहुंचेगा तो आप कह सकते हो यहां पर एंगल कितना हो गया, 180 डिग्री। 180 डिग्री का मतलब कॉस पाई माइनस वन, बस इसमें पुट कर दीजिए तो कितना आ गया टेंशन बच्चों, कॉस पाई माइनस वन मतलब माइनस थ्री, एक्स का वैल्यू 10, minus two into M G and the data is five M G. अब एक पार्ट और क्वेश्चन में क्या रहा है, the string makes an angle of 60 degree with the upward vertical, upward vertical. इसका ये मतलब है बच्चों कि मैं बस कॉस, अब कौन सा एंगल लेंगे, ये एंगल दे रखा है 60 डिग्री, हमें तो एंगल लेना है ये वाला, तो ये एंगल कितना हो गया 120 डिग्री, बिकॉज ये 60 है तो ये एंगल कितना हो जाएगा बच्चों 120 डिग्री। कुछ नहीं करना, इसमें पुट कर दीजिए 3 कॉस 120, कॉस 120 इज माइनस हाफ, तो माइनस थ्री बाई टू, एक्स का वैल्यू 10, minus two into M G, your answer is ready. बस ध्यान रखिएगा जो भी काम करेंगे इस यहाँ से हम एंगल लेते हैं, यहाँ से, चूंकि इसमें दे रखा था अपवर्ड वर्टिकल के साथ 60 डिग्री, तो यहाँ से एंगल कितना होता 120 डिग्री। मेरे बच्चे एक बात हमने neet जैसे एग्जाम में देखा है पूछते हुए, हमसे पूछा जाता है बताइए कि रिक्वायर्ड मिनिमम वेलोसिटी क्या है सर्कल में इसको रिवॉल्व करने के लिए, इसको मूव करने के लिए। तो हम कह सकते हैं बच्चों कि इस जगह की वेलोसिटी अंडर रूट में एक्स जी एल। अब देखो इस एक्स का वैल्यू हो जाता है यहाँ पर 5, मतलब यहाँ पर वेलोसिटी क्या होगा बच्चों, greater than equal to under root में फाइव जी एल। यहाँ की वेलोसिटी क्या होता है बच्चों, यहाँ की वेलोसिटी होता है अंडर रूट में थ्री जी एल रिक्वायर्ड मिनिमम। यहाँ की क्या होती है बच्चों, अंडर रूट में greater than equal to under root में जी एल। और यहाँ पर भी सेम रहता है बच्चों, अंडर रूट में थ्री जी एल। तो आपको यह बात याद रखना होगा कि हमसे पूछा जाता है रिक्वायर्ड मिनिमम, यहाँ की वेलोसिटी कितना होगा, अंडर रूट में फाइव जी एल, यहाँ पर अंडर रूट में थ्री जी एल, यहाँ पर अंडर रूट में जी एल और यहाँ पर भी अंडर रूट में थ्री जी एल। उम्मीद करता हूँ आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा बच्चों। तो मेरे ख्याल से आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा verticle circle. चाहे कैसा भी क्वेश्चन verticle circle के होंगे मेरे बच्चे, ये टेक्निक यूज करो और सारे क्वेश्चंस यू बना लो। तो ठीक है बच्चों, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट के साथ। बाय बच्चों।